थर्ड ईयर वालों के गेस पेपर, जो Home science के स्टूडेंट हैं और जो बीए थर्ड ईयर में हैं। ये Home science का सेकेंड पार्ट Extension Education है, अर्थात प्रसार शिक्षा है। इससे कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप आगे देखेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं और ये अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ठीक है, मोस्ट रिस्पेक्टेड क्वेश्चंस। तो चलिए आगे देखते हैं। प्रसार शिक्षा की अवधारणा, ये कुछ टिप्पणियां हैं जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। प्रसार शिक्षा की अवधारणा, प्रौढ़ शिक्षा, कठपुतली, फ्लैश कार्ड, दृश्य श्रव्य माध्यम, आवश्यकता की अवधारणा, ये अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाते हैं। ठीक है, दीर्घ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, प्रसार शिक्षा को परिभाषित करते हुए उसके सिद्धांतों की चर्चा कीजिए। ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है जो एवरी ईयर परीक्षा में पूछे जाते हैं। आपके कॉन्सेप्ट से एक क्वेश्चन आना ही आना रहता है। दूसरा है सामुदायिक विकास योजना, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी भी तैयारी कर ली कर लीजिए आप लोग, ये भी परीक्षा में आ सकता है। सामुदायिक विकास योजना क्या है, इसके उद्देश्यों की चर्चा कीजिए। तीसरा है प्रसार शिक्षा में दृश्य श्रव्य सामग्रियों का उल्लेख कीजिए तथा उनकी विशेषताओं एवं सीमाओं की चर्चा कीजिए। ये तो प्रत्येक साल, हर साल कोई ऐसा ईयर नहीं होगा जो ये पूछता ना हो। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो प्रत्येक साल पूछा जाता है। आप जब सॉल्व पेपर के देखोगे तो ये हर साल क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसकी तो हंड्रेड परसेंट आप लोग तैयारी कर लेना, ये आना ही आना रहता है, ये भी आना ही आना रहता है। ये तीनों ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। प्रसार कार्यक्रम नियोजन को परिभाषित कीजिए तथा प्रसार कार्यक्रम नियोजन प्रक्रिया को समझाइए। तीस ये चौथा क्वेश्चन था। अब हमारा है पांचवा क्वेश्चन, शिशु एवं माताओं के लिए विभिन्न केंद्रीय योजनाओं का उल्लेख कीजिए। ये आपको चार दे देगा क्वेश्चन, दीर्घ उत्तरीय में चार दे देगा, पांच दे देगा क्वेश्चन, लेकिन आप लोग करने कितने रहते हैं, सिर्फ दो क्वेश्चन। ठीक है, तो पहला तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आना ही आना है, और दूसरे में ये प्रसार शिक्षा दृश्य श्रव्य सामग्रियों का उल्लेख कीजिए। ये तो आप तैयारी रट लीजिए, ये आना ही आना रहता है, ये जरूर आएगा। चलिए तो आगे बढ़े हैं और देखते हैं। हाँ, तो शिशु एवं माताओं के लिए विभिन्न केंद्रीय योजनाओं का उल्लेख कीजिए, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो पूछा जा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। कुछ लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, इस टाइप्स के भी क्वेश्चन आते हैं जो पाँच पाँच नंबर के होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन पे दस नंबर मिलता है। जैसे देखिए यहाँ पे परिवार, यहाँ पे टिप्पणी लिखना है, ये टिप्पणियाँ पाँच पाँच नंबर की हैं, अर्थात आपके दस नंबर का ये क्वेश्चन हुआ। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। पहल, पहला है परिवार नियोजन का उद्देश्य, स्वास्थ्य सेवा के स्तर, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। अथवा विश्व स्वास्थ्य संगठन से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्य एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। कार्यों को वर्णन कीजिए। सॉरी, यहाँ पे कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, तो चलिए आप लोग देख लीजिएगा और सुधार लीजिएगा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन से आप क्या समझते हैं, यानी कि डब्ल्यू एच ओ से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्य एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। तो चलिए आगे देखते हैं। सीख के सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रौढ़ शिक्षा की समस्याओं का उल्लेख कीजिए, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। आवश्यकता को परिभाषित कीजिए तथा इसकी प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ये भी परीक्षा में आ सकता है।